यूपी विधान सभा चुनाओ के चौथे चरण में आज कई दिगजों ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया। इसमें सबसे पहले सूबे की पूरु मुख्य मंतरी वबस्पा सुप्रीमो मायवती ने राजभानी लखनव स्थित निगम नरसरी स्कूल में अपना मद्दान किया। वही मद्दान के बाद मीडिया कर्मियों से मुखातिब ही मायवती ने कहा कि मुसल्मान समाजवादी पार्टी से खुश नहीं है। वे उन्हें वोट नहीं देंगे यूपी के लोगों ने वोट देने से पहले ही सपा को नकार दिया है क्योंकि सपा को वोट देने का मतलब गुंडा राज, माफिया राज है वहीं लखनव पूरो से नगर विकास मंतरी आशुतोष गंडन और सूबे के कानून मंतरी ब्रिजेश पाठक के साथ ही केंद्रिय रक्षा मंतरी राजनात सिंग और उनके बेटे पंकर सिंग ने भी आज लखनव में अपने मताधिकार का प्रयोग किया इधर मद्दान के बाद राजनात सिंग ने कहा कि इस बार का चुनाव सुसाशन और विकास के मुद्दे पर है और इस मामले में हिंदुस्तान में अगर कोई अवल पार्टी है तो वो बीजेपी है वहीं योगी सरकार में मंत्री महसिन रजा ने मद्दान के बाद मुख्य मंत्री योगी आदित तनात की जमकर तारीफ की और कहा कि आज यूपी अपराद और आतंक वाद मुक्त है हर कोई खुद को सुरक्षत महसूस कर रहा है लोगों को रोजगार मिल रहे हैं साथ ही आज यूपी की अर्थविवस्था दूसरे स्थान पर है जिसे नंबर वन बनाने के लिए हम प्रयासरत हैं आगे उन्होंने सुबे में योगी आदित तनात के नेतरतु में फिर से सरकार बनाने का दावा भी किया तो यूपी के डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा ने भी पूरे परिवार के साथ मद्दान केंदर पर पहुँच कर वोट किया इधर बीएसपी नेता सतीश चंद्रमिश्टा ने मद्दान के बाद सूबे में पूर्ण बहुमत की बसपा सरकार बनाने का दावा किया और कहा कि बहुजन समाज पार्टी पूर्ण बहुमत की और अग्रसर है अब की बार भी 2007 की तरह पूर्ण बहुमत की सरकार बनने जा रही है वही भाजपा सांसद साक्षी महराज ने उन्नाओ के गदन खेडा प्रात्मिक विद्याले पहुँचकर अपने मताधिकार का प्रयोग किया और इस दोरान उन्होंने कहा कि अपकी उन्नाओ की छे की छे सीटों पर भाजपा की जीत सुनेशित है क्योंकि जनता भाजपा के साथ है कड़ी सुरक्षा के बीच लखीमपूर खीरी के बनवीरपूर मद्दान केंदर पहुँचे केंदरिये मंत्री अजय मिश्रटेनी ने भी अपने मताधिकार का प्रयोग किया तो लोग कई का मालनी अवस्थी ने मद्दान के बाद खास अंदाज में जनता से वोट डालने की अपील करते हुए गीत का है